नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल मंडी भाव राज में। मैं दिनेश चंद पाटीदार और दोस्तों सब्जी मंडी जो सोलन में है वहां पर लहसुन की पहली खेप पहुंच चुकी है, यानी कि पहली बार solan mandi में नया लहसुन आया है। यह सीजन की सबसे बड़ी खेप है। अभी तक दो दिनों में करीब तीन क्विंटल लहसुन पहुंच चुका है solan mandi में। तो किसानों को पिछले साल के मुकाबले इस बार लहसुन के अच्छे दाम मिल रहे हैं। पिछले वर्ष लहसुन पचपन से साठ रुपये प्रति किलोग्राम बिका था। इस बार किसानों को लहसुन के दाम सत्तर से अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम मिल रहे हैं। हालांकि अभी सब्जी मंडी स्थानीय लहसुन ही वहां पर पहुंच रहा है और एक सप्ताह में जिला Sirmour का लहसुन पहुंचना भी शुरू हो जाएगा। तो रविवार को सोलन क्षेत्र के कुछ किसानों ने अपने घर से ही आड़तियों को अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से लहसुन बेचा है। Sirmour में लहसुन की सबसे अधिक पैदावार होती है और Sirmour के बाद Kullu में भी लहसुन की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। सोलन और शिमला में भी लहसुन उगाया जाता है। Sirmour और सोलन में मई तक लहसुन की फसल तैयार हो जाती है। तो दोस्तों मई का महीना स्टार्ट हो गया है और Sirmour और Kullu का लहसुन तैयार हो चुका है। वहाँ पर जो शुरुआत में फर्स्ट में अगेती लहसुन जिन किसानों ने लगाई थी वह किसान तीन क्विंटल लहसुन मंडी में लेकर के आए थे solan mandi में। तो दोस्तों उनको इस लहसुन का भाव बहुत ही बढ़िया मिल रहा है, जो कि भाव इनको Sirmour वाले जो किसान हैं उनको सत्तर से अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से यह भाव मिला है। पिछले वर्ष इनको पचपन से साठ रुपये प्रति किलोग्राम मिला था दोस्तों। तो जो लहसुन है वो वहाँ पर निकलना स्टार्ट हो गई है और कुछ किसान हैं जो अपने घर से ही आड़तियों को सीधे ही लहसुन बेच रहे हैं। तो आड़ती वहाँ पर जो लहसुन निकल रहा है उसकी खरीदारी में लग गए हैं और वहाँ के किसानों ने अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से लहसुन बेचा है, जो कि काफ़ी विश्व में भी प्रसिद्ध है। Sirmour का जो लहसुन है दोस्तों, Sirmour के बाद Kullu का लहसुन है, यह भी काफ़ी पूरे भारत में और विदेशों में भी सप्लाई किया जाता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, बेस्ट क्वालिटी का लहसुन होता है। सोलन और शिमला में भी लहसुन उगाया जाता है। Sirmour और सोलन में मई तक लहसुन की फसल तैयार हो जाती है दोस्तों। और ज़िले में सबसे पहले फसल तैयार होने के कारण शुरू में किसानों को फ़ायदा बहुत ही अच्छा मिलता है। तो रविवार को सोलन का लहसुन कर्नाटक के लिए गाड़ियों में भी भरा जा रहा था। इससे संबंधित राज्य में काफ़ी ज़्यादा मांग है। यहाँ की लहसुन की दोस्तों राज्यों में काफ़ी ज़्यादा मांग भी है। तो सोलन का लहसुन देश में ही नहीं विदेशों में भी भेजा जाता है।
कोविड के चलते इस बार देश में ही लहसुन की खेप भेजी जा रही है। कोरोना वायरस के कारण दोस्तों लहसुन की खेप जो इंडिया के अंदर ही सप्लाई की जा रही है, विदेशों में अभी सप्लाई इसकी जारी नहीं है। तो यहाँ के लहसुन की दक्षिण भारत की मंडियों में भारी मांग रहती है। केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के अलावा उत्तर पूर्व की राज्य त्रिपुरा व सिक्किम भी पिछले वर्ष सोलन से लहसुन की खरीदारी कर चुके हैं। तो मंडी समिति सोलन के सचिव रविंद्र जी शर्मा ने बताया कि मंडी में स्थानीय लहसुन की खेप पहुंचना शुरू हो गया है, किसानों को इसके अच्छे दाम मिल रहे हैं। तो दोस्तों ये थी सोलन जो मंडी है वहाँ की पूरी रिपोर्ट। और सुरमो Sirmour डिस्ट्रिक्ट और Kullu से जो लहसुन, नया लहसुन, पहाड़ी लहसुन है वो निकलना स्टार्ट हो गया है। मैंने पहले दोस्तों एक वीडियो भी दिया था कि मई महीने में शिमला का जो लहसुन है Sirmour और Kullu का वहाँ से निकलना स्टार्ट हो जाएगा और बाज़ार में पहुँचना हो स्टार्ट हो जाएगा। तो शुरुआती सोलन की मंडी में नया लहसुन तीन क्विंटल लहसुन पहुंचा है और वह लहसुन अच्छी क्वालिटी में सत्तर से अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम बिचा बिका है, यानी कि सात हज़ार रुपये से लगा करके आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक किसानों बिका है। तो ये थी दोस्तों पूरी रिपोर्ट जो कि solan mandi से थी, जहां पर कि लहसुन की पहली नई खेप पहुंच चुकी है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।